Hello and welcome to my channel Learn English Arfan Naik. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Box and Cox by John Middleton Morton. इसका टेक्स्ट का पार्ट टू, ये हमने पार्ट वन पढ़ लिया है, अगर नहीं देखा है आप यहाँ पे आई बटन पे क्लिक कीजिए और आपको लिंक मिल जाएगा। और इसके पार्ट टू में हम डिस्कस करेंगे जहाँ तक हमने कल छोड़ा था। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कल हमने पढ़ा था कि मतलब जो मिसेस बाउंसर और मिस्टर Cox के बीच में क्या हो रही है, डिस्कशन हो रही है। Cox जो है, Cox क्या करता है, Cox एक हैटर है, ठीक है, हैट बनाता है और वो जो है उसके बीच में और मिसेस बाउंसर के बीच में जो है डिस्कशन हो रही है, बातें हो रही हैं। तो हमने कल पढ़ा था कि Cox जो है वो बोल रहा है किसको, मिसेस बाउंसर को, मुझे क्या चाहिए, बॉल्स्टर, बॉल्स्टर मतलब पिल्लो, पिल्लो मतलब तकिया चाहिए, ठीक है। About a handful and a half of feathers at each end and nothing whatever in the middle. ये Cox जो है कंप्लेन करता है मिसेस बाउंसर को कि भाई मेरे पास जो बॉल्स्टर दिया है आपने, मैं आपके एक किराएदार हूँ, यहाँ पे आपने एक पिलो दिया है मुझे, वो जो है खाली है, उसमें फीदर्स हैं ही नहीं। जब फीदर्स नहीं है तो उस पिल्ले का मकसद क्या है फिर? वो थोड़े से फीदर्स एंड्स पे हैं, वो बीच में खाली है, सिर में मेरा नीचे लग जाता है। ये बोलने का मकसद है किसका, Cox का। तो मिसेस बाउंसर क्या बोलती है, मिसेस बाउंसर बोलती है anything to accommodate you Mister Cox. बोलता है हाँ कोई बात नहीं, कुछ भी आप बोल सकते हो, कुछ भी आप पूछ सकते हो या कुछ भी आप मांग सकते हो, मैं दे दूंगी आपको। अकोमोडेट मतलब मैं मतलब मैनेज कर लूँगी आपके लिए, कोई कोई भी प्रॉब्लम हो बोल दिया करो। Cox बोलता है thank you, then perhaps you will be a good enough to hold this glass when I finish my toilet. बोलता है शुक्रिया आपका, thank you, शायद ये ठीक होगा कि अगर आप इस गिलास को होल्ड करेंगे, अपने इस गिलास को पकड़ेंगे, गिलास उसके हाथ में देता है मिसेस बाउंसर को, बोलता है मैं टॉयलेट से वापस आता हूँ, इस गिलास को पकड़े रखना। तो certainly holding glass before Cox who ties his tie. तो मिसेस बाउंसर क्या करती है, वो उस गिलास को, शीशे को सामने रखती है और मिसेस जो Cox है वो क्या करता है, अपनी टाई को ठीक कर रहा होता है, अपनी टाई को लगा रहा होता है, क्योंकि उसने ऑफिस जाना है, ठीक है, हैट बनाना जाना है, कंपनी में जहाँ भी हैट बनाता है वहाँ जाना है उसने। तो वो जो क्या कर रहा है, वो अपने टाई को क्या कर रहा है, ठीक कर रहा है। Why I do declare you have had your hair cut. तो यहाँ पे जो मिसेस बाउंसर बोलती है कि मैं क्यों डिक्लेयर करूँ, कि मैं क्यों बोलूँ इसको कि तूने हेयर कट किया है, मैं नहीं बोलूँगी। ये अपने सोचती है, कौन, मिसेस बाउंसर सोचती है। तो यहाँ पे जो कन्वर्सेशन चल रही है, ये कन्वर्सेशन चल रही है मिस मिसेस बाउंसर और Cox के बीच में, ठीक है। ये कन्वर्सेशन, ये बातें हो रही हैं, ये प्ले का एक मतलब तरीका होता है प्ले लिखने का कि ऐसा होता है, मतलब जो प्ले है ये प्रेजेंट किया जाता है स्टेज पे तो ऑडियंस देखती है, ठीक है। तो इसी तरह डायलॉग्स वो बोलते हैं। ये हुई टेक्स्ट की, मतलब टेक्स्ट में ऐसा ही होता है। अगर आपने मतलब ग्रामर कोर्स ज्वाइन करना है तो मैंने आपको बोला है कि ग्रामर कोर्स आप ज्वाइन कीजिए मेरा। अगर मैंने जो है टेक्स्ट सारे पढ़ा दिए हैं, इससे पहले सारे लेसन जो हैं एटीन ये एटीन लेसन है। J K base J K Bose twelfth class English का पूरा ए पेपर पूरा लिटरेचर पार्ट मैंने कवर कर लिया है। तो अगर आपने ग्रामर कोर्स करना है तो वो आप मेरे नंबर पे eight four nine two eight zero two four eight nine पे कॉल वो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आप इन्फॉर्मेशन, आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी मेरे कोर्स की, जो ग्रामर का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो ग्रामर कोर्स हम स्टार्ट करेंगे उसमें पूरा ग्रामर पढ़ाएंगे बेसिक लेवल से हाई लेवल तक। अगर आप वो कोर्स एक बार कर लेंगे आपको फ्यूचर में कभी ग्रामर पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चाहे आप ग्रेजुएशन करें, चाहे आप नीट के लिए करें, चाहे आप कोई भी एग्जाम के लिए अपेयर हो जाएं, तो आपको ग्रामर, आपका ग्रामर पोर्शन स्ट्रांग होगा, क्योंकि बेसिक लेवल से हाई लेवल तक अगर मैंने इस लिटरेचर पार्ट में इतनी मेहनत की है, मतलब इतने ईजी तरीके से पढ़ाया है, आप समझ सकते हैं कि ग्रामर पार्ट कितने अच्छे तरीके से मैं पढ़ा सकता हूँ। और ग्रामर पार्ट मेरा ग्रामर में अच्छा होल्ड है, मैं अच्छी तरीके से पढ़ाऊँगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो do message, do WhatsApp me on eight four nine two eight zero two four eight nine पे, तो आपको वहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और बहुत सस्ता कोर्स होगा, मतलब वैसा ऑनलाइन कोर्स आपको कभी मिलेगा नहीं। और व्हाट्सएप पे मतलब हम ग्रुप बनाएंगे, व्हाट्सएप पे आपको वीडियोस मिलेंगी, वो प्राइवेट वीडियोस होंगी, उनको आप शेयर नहीं कर सकते हैं किसी के साथ, जिसको मैं भेजूंगा उनको ही मिलेंगी, वो दूसरे बंदों को शेयर नहीं कर सकते, वो यूट्यूब पे वो वीडियोस नहीं मिलेंगी आपको। तो उन वीडियोस के लिए अगर आपको क्वेश्चन होगा आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं ऑडियोज़ फॉर्म में आपको जवाब भी दूंगा, वीडियोज़ फॉर्म में जवाब भी दूंगा, लाइव क्लास भी वहाँ पे लूँगा जब आपको ज़रूरत हो। तो पूरे डाउट्स क्लियर करेंगे हम आपके, अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करते हैं। आप व्हाट्सएप कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप इन्फॉर्मेशन लीजिए, उसके बारे में जानिए, अगर आपको अच्छा लगेगा ज्वाइन करना, ठीक है। तो यहाँ बात कर रहे थे हम किसकी, मिसेस बाउंसर और Cox की। तो ये क्या कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं। तो अब जो है Cox बोल रहा है, Cox क्या बोल रहा है, cut, it strikes me I have had it mowed, it's very kind of you to mention it, but I am sufficiently conscious of the absurdity of my personal appearance already. तो जब मिसेस बाउंसर ने थोड़ा थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बोला कि भाई इसने हेयर कट किया है, आपने हेयर कट किया, मैं तो ज़्यादा डिक्लेयर नहीं करूँगी, तब तक उसने सुन लिया Cox ने। Cox बोलता है हेयर कट ये जो है मेरा बड़ा ख़राब हो गया है, ठीक है, ये हेयर कट जो है मेरा क्या हो गया। तो यहाँ पे जो है Cox क्या बोल रहा है, बोलता है कट, मतलब जैसे कन्वर्सेशन जैसे होती है ना वैसे ही मैं आप एक ये समझो कि बातें हो रही हैं वहाँ पे, ठीक है, डायलॉग किसी को बोल रहे हैं वो, ठीक है। तो बोलता है Cox के इसने मुझे स्ट्राइक किया जैसे मेरे को मतलब माउड होता है कम्प्लीटली कट करना, जैसे क्रॉप्स को माउड करते हैं, क्रॉप्स जो है फसल होते हैं उनको माउड, माउड मतलब पूरा काटते हैं। इसी तरह मैं बोलता है मेरे बालों को पूरे क्रॉप्स की तरह उसने काट लिया बार बार ने। It's very kind of you to mention it but I am sufficiently conscious of the absurdity of the person appearance already. तो बोलता है कि ये आपका काइंडनेस है कि आपने मुझे बोला कि बाल के बारे में, मगर मैं पहले ही कॉन्शियस हूँ, मुझे पता है कि मेरे बाल कैसे हो गए हैं, बड़े ख़राब हो गए हैं। Puts his coat on. दो क्या करता है Cox अपने कोट लगाता है। Now for my hat, बोलता है हैट कहाँ है मेरी। Puts on his hat which comes over his eyes. तब तक हैट आ जाती है उसके सामने तो हैट को भी लगाता है। That's the effect of having one hair cut. बोलता है यही इफेक्ट है हेयर कट करने का। हेयर कट मैंने किया तो मैं उस टेंशन में पड़ा हूँ, मुझे नहीं दिख रहा है कहाँ कोट कहाँ है, ये मतलब हैट कहाँ है। That hat fitted me quite tight before, luckily I have got two or three more. बोलता है ये, ये जो हैट है ये मेरे फिट थी पहले, ठीक है, ये मतलब पहले फिट थी और उसके बाद मैंने दो तीन और ली इसी तरह की हैट, क्योंकि मेरे को फिट हैट जो है बहुत कम मिलती हैं, तो मैंने जो फिट हैट थी वो हमने ले ली। जैसे हम भी कोई मतलब कोई शर्ट फिट आ गई तो हमें पहले तो शर्ट फिट नहीं आती है, जब फिट आ गई हम तीन चार उसी तरीके से ले लेते हैं, मतलब उसी कलर अलग लेते हैं, साइज़ वही लेते हैं, क्योंकि जो स्लिम बॉडी वाले होते हैं उनको जल्दी शर्ट फिट नहीं होती है। जो बड़े मतलब बॉडी बिल्डर होते हैं उनको शर्ट फिट हो जाती है, जो स्लिम बॉडी वाले होते हैं उनको शर्ट फिट नहीं होती, तो फिर हम दो चार ले लेते हैं स-, मतलब उसके साथ ही जब भी कोई शर्ट फिट आए कोई भी, कोई भी मॉल में या शॉप में। तो इसी तरह ये भी बोलता है कि मेरी एक हैट जो है फिट आई तो उसके बाद मैंने दो हैट और ले ली, ठीक है। Goes in at door on left and returns with three hats of different shapes and puts them on one after the other, all of which are far too big for him. तो क्या करता है वो अंदर जाता है और वहाँ से हैट्स लाता है, मतलब टर्न बाय टर्न सब हैट्स को जो है टेस्ट करता है अपने हेड पे कि मतलब, अ, कौन सी अच्छी लगेगी। बोलता है this is please and never mind, मतलब ये बड़ा अच्छा है, कोई टेंशन नहीं। This one appears to me to hobble about rather less than the others. बोलता है ये मुझे जो है ये हैट जो है बड़ी अच्छी लगती है। हॉबल अबाउट मतलब इधर उधर मतलब फिरना, मतलब हैट जो है इधर उधर घूम जाती है तो फिर हैट को लगाता है। But now I am off, बोलता है अब मैं जो है चला जाता हूँ, मैं फिट हो गया। By the by Mrs Bouncer, बोलता है by by Mrs Bouncer, I wish to call your attention to a fact that has been evident to me for some time past. तो एक बात उसको मिसेस बाउंसर को सुबह बोल देता है, क्या बोलता है मिस्टर Cox कि बोलता है कि एक बात मैं बोलूँगा, मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रहा हूँ इधर, तो मैं आपको बोल देता हूँ। क्या बोलता है, एंड that is, वो बात क्या है, my that my coals go remarkably fast. बोलता है मेरे कोल जो है, मैंने कोल रखे होते हैं यहाँ पे खाना बनाने के लिए और ये ख़त्म हो रहे हैं जल्दी, ये कैसे ख़त्म हो रहे हैं ये मुझे पता नहीं चल रहा है, तो ये मैं आपको आपके नोटिस में लाना, लाने वाला हूँ कि ये ख़त्म हो रहे हैं। जब भी हम कोई रेंट पे होते हैं किसी के घर, तो हम जो है कोई भी कंप्लेन हो हम किसी को करते हैं, जो भी वहाँ पे लैंडलॉर्ड हो, जो भी उस मकान का मालिक हो, तो इसी तरह जो है वो कंप्लेन करता है इस तरह के उसको अगर कोई भी चोरी हो जाए, कुछ भी हो जाए, तो हम लैंडलॉर्ड को बोलते हैं कि भाई चोरी हो गई या कुछ भी हो गया। तो इसी तरह जो है क्या करता है Cox, वो मिसेस बाउंसर को बोलता है। अब उसको पता नहीं मिसेस बाउंसर है कौन, मिसेस बॉन्सर कितनी चालाक है, क्या ट्रिकी है, वो उसको पता नहीं है। तो बोलता है, मिसेस बॉन्सर बोलती है लॉर्ड, ये लॉर्ड मतलब ओ लॉर्ड मिस्टर Cox, तो ये बोलता है ओह लॉर्ड मिस्टर Cox, इस तरह शॉक हो जाती है, प्रिटेंड करती है, दिखाती है कि मैं शॉक हो गई। एक्चुअली वो शॉक तो नहीं हुई है, उसको सारा पता है क्या मसला है, ठीक है। Cox बोलता है it is not the case only with the coals Mrs Bouncer, but I have lately observed a gradual and steady increase of evaporation among my candles, wood, sugar and matches. बोलता है Cox कि ये सिर्फ इसका कोल का मसला नहीं है, मेरा कोल ख़त्म हो रहे हैं, कोयला ख़त्म हो रहा है मेरा जो है, मैं कुछ दिनों से देख रहा हूँ आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ मेरा ख़त्म हो रहा है। एवेपोरेशन मतलब ख़त्म होना, एवेपोरेट एक्चुअली होता है जोग्राफिकल टर्म है ये, एवेपोरेशन होता है कि एवेपोरेट जब होता है मतलब पानी बहाव जो ऊपर उठता है, तो बोलता है कि मेरे ख़त्म हो रहे हैं, क्या क्या ख़त्म हो रहे हैं, कैंडल्स, कैंडल्स क्या मोमबत्तियाँ ख़त्म हो रही हैं, लकड़ी ख़त्म हो रही है, शुगर ख़त्म हो रहा है, माचिस ख़त्म हो रही है, ये सब कुछ ख़त्म होता जा रहा है। कंप्लेन उसने कर ली, मिसेस बॉन्सर को भी रोंगटे खड़े हो गए ना। Mrs Bouncer, Lord Mister Cox, you surely don't suspect me. Mrs Bouncer बोलती है Cox आप मतलब मेरे पे शक नहीं करना, मतलब मेरे पे शक, मेरे पे डाउट नहीं करना कि मैं चोर हूँ। क्या आपका ये मकसद है कि मैं, आपका ये बोलना है कि मैं चोर हूँ, मैंने, मैंने चोरी की है? Cox क्या बोलेगा? Cox बोलता है I don't say I do Mrs Bouncer, only I wish you distinctly to understand that I don't believe it's the cat. Cox बोलता है मैंने नहीं कहा कि आप चोर हो या आपने चोरी की इतनी चीज़ों की। डियर स्टूडेंट्स ये याद रखना कौन कौन सी चीज़ें हैं, ये आपको सीबीएसई पैटर्न में है, शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाएगा या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछे जाएंगे कौन कौन सी चीज़ें, कैंडल्स, वुड, शुगर, मैच, है ना। तो बोलता है मैंने नहीं कहा कि आपका मतलब आप चोर हो, मतलब मैं आपको ये बोलना चाहता हूँ, ये समझाना चाहता हूँ कि ये कैट नहीं है, ये बिल्ली नहीं है, ये सब चीज़ें मेरी ख़त्म करेगी या खाएगी। कैंडल्स को उसने क्या करना है, वुड को क्या करना है, चलो शुगर खाए या मैच को क्या करना है उसने, ये तो कहीं मतलब कोई कैट तो नहीं है, ठीक है, तो ये कुछ इंसान ही है जो ख़त्म कर रहा है। बोलता है मिसेस बॉन्सन बोलती है is there anything else you have got to grumble about sir. बोलता है कोई ऐसा चीज़ है, कोई ऐसा इंसान है, कोई ऐसा चीज़ आपने देखा वहाँ पे जिससे आपको कोई थोड़ी लड़ाई हो या कोई बहस हुई हो या कुछ हुआ हो या किसी से आप टकराए हो या कहीं मतलब कोलिजन हुआ हो। ये किसको पूछ रही है? ये Cox को पूछ रही है। अब जो है मिसेस बॉन्सर को कुछ खतरा लगा कि कहीं, कहीं Cox ने मिस्टर Box को तो नहीं देखा, मेरी चालाकी तो नहीं पकड़ी गई, मेरी चालाकी तो पकड़ी नहीं जाएगी। तो इस तरह की अब जो है मिसेस बॉन्सर वो सोचने लगी। तो ये जो है इसका प्ले नेक्स्ट पार्ट हम डिस्कस करेंगे। आपको मैं अगेन बोलता हूँ कि ग्रामर पार्ट ज़रूर ज्वाइन कीजिए। अगर आपने ग्रामर पूरा अच्छे तरीके से पढ़ना है, बेसिक से हाई लेवल तक पढ़ना है, तो आप व्हाट्सएप कीजिए मेरे नंबर 8492802489 पे, तो वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और बहुत ही अच्छी तरह से डिज़ाइन किया गया है। अगर मैंने ये लिटरेचर पार्ट पूरा पढ़ा दिया है और मतलब व्हाट्सएप पे मैं शेयर भी करूँगा नोट्स, जो नोट्स मैं बनाऊँगा वो आपको व्हाट्सएप पे शेयर करूँगा पूरी पीडीएफ फॉर्म में, पूरे ए पेपर और बी पेपर की। तो आप व्हाट्सएप कर दीजिए, देर ना कीजिए। और इसके डिस्क्रिप्शन Box में भी आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। अगर आपने मेरा इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कीजिए, डिस्क्रिप्शन Box में आपको लिंक मिल जाएगा। तो वहाँ पे मैं नोट्स शेयर करता हूँ, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ आपके रिलेटेड। और आप वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और दूसरा पार्ट भी ज़रूर देखिए, इसके बाद जो पार्ट आने वाला है। Thank you.